विशाल काई जानवर जैसा दिखने वाला, दराने वाला, मानव की तरहा चलने वाला शायद कोई बंदर, कोई भालू या फिर शेर शायद ऐसा ही होता है हिम मानव, जिसके अस्तित्वों को लेकर हमेशा ही सवाल खड़े होते रहे हैं क्या बर्फीले इलाके में आज भी रहते हैं हिम मानव? क्या बर्फ में ही है हिम मानवों का ठिकाना? अगर रहता भी है तो कैसे इतनी बर्फ में जिन्दा रहता है हिम मानव? भारत, नेपाल और तिबबत में हिम्मानव को देखने जैसे दावे तो किये गए लेकिन बरफीली चोटियों में वो गायब कहां हो जाता है हर कोई इस बात से अंजान है आज एक बार फिर हिम्मानव का मुद्धा इसलिए उठा क्यूंकि इस बार किसी और ने नहीं बलकि भारतिय सेना ने हिम्मानव की मौजूदगी के संकेट दे दिये है भारतिय सेना ने पहली बार हिम्मानव येती की मौजूदगी को लेकर कुछ सबूत पेश किये है इस संबंध में ट्विटर पर कुछ तस्वीरे साज़ा की गई हैं जिसमें बर्फ पर बड़े बड़े पैरों के निशान दिखाई दे रहे हैं सेना के जंग सूचना विभाग की तरफ से जो ट्वीट किया गया है उसमें तीन तस्वीरे हैं जिसके जर्ये हिम मानव की मौजूदगी के सबूत पेश करने की कोशिश की गई है और कहा गया है कि पहली बार भारती सेना के एक परवतारोही टीम ने मकालू बेस कैम के करीब 32-15 इंच वाले रहस्य मई हिम मानव येती के पैरों के निशान देखे हैं जो कि इससे पहले सिर्फ मकालू बरून नाश्निल पार्क में देखे गए थे हिम मानव के होने के पहली बार सबूत नहीं पेश किये गए हैं इससे पहले भी कई लोगों ने हिम मानव के होने के दावे किये हैं तस्वीरे भी पेश की गई हैं लेकिन वो कहां हैं कैसे हैं कहां रहते हैं कैसे जीवन यापन करते हैं इन सवालों से अभी भी सब अंजान लेकिन अब जब भार्दी आर्मी ने ऐसे सबूत पेश किये हैं तो ये हमें सोचने पर मजबूर करता है कि क्या सच में हिम्मानव जैसा कोई जीव प्रिथवी पर है जो ना तो जानवर है और ना ही इंसान है कई जगहों पर तो इसे राक्षस का प्रारूप भी माना गया है बता दे कि सबसे पहले हमानव के बारे में 1832 में बंगाल के एशियातिक सोसाइटी के जर्नल में एक परवतारोही बी एच होच्षन ने यती के बारे में जानकारी दी थी उन्होंने लिखा था कि जब वो हमाले की ट्राकिंग कर रहे थे तब उनके गाइड ने एक विशाल काई प्राणी को देखा था जो इंसानों की तरह दो पैरों पर चल रहा था जिसके शरीर पर घने लंबे बाल थे लेकिन होच्षन को वो प्राणी नहीं दिखा था लेकिन उन्होंने इस खटना का जिक्र करते हुए उस जीव को यती नाम दिया था इसके अलावा भी हमानब के होने के सबूर सामने आते रहे हैं